बज गया बिगुल, बिछ गई चुनावी बिसात, किसका बजेगा डंका और किसकी होगी मात, देखिए चुनावी एक्सप्रेस के साथ। नमस्कार, मैं हूं दीपेश जैन और आप देख रहे हैं Dewas EXPRESS का नगर निकाय चुनाव को लेकर खास कार्यक्रम चुनावी एक्सप्रेस, जिसके अंतर्गत आज हम आए हैं Dewas शहर के वार्ड क्रमांक दो में, जहां से भाजपा की ओर से पार्षद पद प्रत्याशी है रितिका विनय जी सांगते। आज हमारे साथ मौजूद है इस वार्ड के पूर्व पार्षद एवं वर्तमान पार्षद प्रत्याशी रितिका सांगते जी के पति विनय जी सांगते। नमस्कार विनय जी, स्वागत है आपका चुनावी एक्सप्रेस में।
बहुत धन्यवाद दीपेश जी।
सबसे पहले तो आप अपना एवं इस वार्ड की वर्तमान पार्षद प्रत्याशी आपकी पत्नी का परिचय दें।
मैं विनय सांगते, पिछली परिषद में मैं पार्षद था, अभी वर्तमान में मेरी धर्मपत्नी रितिका विनय सांगते वार्ड दो से प्रत्याशी है।
इस वार्ड में आपकी एवं आपकी पत्नी जो है उनकी क्या सक्रियता वार्ड में रही है, चाहे वो धार्मिक हो, सामाजिक हो या राजनीतिक हो?
दीपेश जी, हमने इस वार्ड में जब कदम रखा था उस समय हम इस क्षेत्र को देहात का वार्ड कह सकते थे, लेकिन आज स्थिति आप आए होंगे, चल के आए होंगे, आपने देखा होगा, हमने रोड, पानी, नाली और सबसे बड़ी बात बच्चों के लिए खेलने के लिए गार्डन, हम सबने ये प्रयास किया है। हमने मिलके हमारे Dewas की लोकप्रिय विधायक राजमाता गायत्री राजे पवार जी, हमारे सांसद महेंद्र सिंह जी सोलंकी जी के नेतृत्व में हमने बढ़ चढ़ के जितना हमसे दम के साथ काम किया जा सकता था हमने काम किया है।
आप इस वार्ड से पूर्व पार्षद थे, लेकिन वापस इस वार्ड से आपकी पत्नी ने पार्षद का चुनाव लड़ने का निर्णय क्यों किया?
ये वार्ड नहीं है, अब हमारा परिवार है और वह जिस जगह पे मानिए अपना परिवार है उसको छोड़ के जाया नहीं जा सकता।
तो ऐसी क्या विज़न है जिस विज़न के साथ आप इस चुनावी मैदान में सामने आए?
देखिए, विकास एक सतत प्रक्रिया है नगर निगम की। कुछ काम जल्दी होते हैं, कुछ काम लेट होते हैं, लेकिन होते हैं। जहाँ घनी आबादी है हमने उसको पहला चिन्हित करके हमने सारे काम निपटा लिए हैं। कुछ क्षेत्र न्यू Dewas का क्षेत्र जो बचा है हमारे पास, उसमें चूँकि एक रोड है 300 मीटर का मानिए, अगर उसमें दो घर बने तो उस पर रोड दिया जाना संभव नहीं था, लेकिन जहाँ जहाँ घनी आबादी हो रही है हम उस पर रोड बनाने का काम चालू है हमारा। आने वाले एक दो साल के अंदर हम ये कह पाएँगे कि शत प्रतिशत पूरे वार्ड में हमारे सीसी रोड का निर्माण हो गया है।
वार्ड की ऐसी मुख्य समस्या अगर आपकी पत्नी यहाँ से पार्षद के रूप में विजय होती है तो उसे प्राथमिकता सब सबसे पहले हल करना चाहिए।
अ, सबसे मुख्य समस्या जो थी वो यहाँ पर पानी की थी और Dewas में अमृत योजना से साठ टंकियों में से दो टंकी मैंने लेके राजमाता जी के आशीर्वाद से, राजमाता जी ने हमें आशीर्वाद के रूप में दो टंकियाँ अमृत योजना में दी है, बड़ी टंकियाँ दी है, उससे पूरे वार्ड में और तो और अगर कहें तो बस्तियों तक हमने पानी की व्यवस्था कर दी है। ऐसा कुछ बहुत ज़्यादा मेजर काम, बहुत बड़ा काम हमारे बीच में रहा नहीं है। कुछ कुछ जगह पर सीसी रोड निर्माण करना है, वो बहुत जल्दी हम राजमाता जी के आशीर्वाद से पूर्ण कर देंगे।
पूर्व में जनता ने आप पर आशीर्वाद जताते हुए आपको इस वार्ड का पार्षद बनाया था। आपको क्या लगता है इस बार आपकी पत्नी अनेक जो प्रत्याशी है उनके सामने उनको कितनी चुनौती मिल सकेगी?
चुनौती अगर काम के रूप में देखा जाए दीपेश जी तो ये बहुत अच्छा वार्ड है, पढ़े लिखे लोगों का वार्ड है। काम भारतीय जनता पार्टी का काम, भारतीय जनता पार्टी के विकास का काम, हर तरफ चौ तरफ विकास की गतिविधि दिख रही है। मुझे नहीं लगता कि हमारे सामने कोई चुनौती है।
अंतिम पंक्ति में आप आपके वार्ड के मतदाता से क्या कहना चाहेंगे?
मैं यही कहना चाहूँगा कि आप भारतीय जनता पार्टी को वोट करें, विकास को वोट करें। जो हमने काम इतने आठ साल में हमने काम बढ़ाए, अब उन काम को और आगे बढ़ा के हमको इस वार्ड को आदर्श वार्ड के रूप में प्रस्तुत करना है। लोग आते हैं, बलगलाते हैं, उनकी बातों को बिगर नज़रअंदाज करते हुए आप केवल काम को देखें, काम, काम और काम।
चुनावी एक्सप्रेस में हम चर्चा करेंगे वार्ड क्रमांक दो के आम मतदातागण से किस प्रत्याशी को यहाँ पर मिल रहा है जन आशीर्वाद। नमस्कार दादा, सबसे पहले आप अपना नाम बताएं।
नमस्कार। मेरा नाम ईश्वर मुकाती,
जी, वार्ड क्रमांक दो से ही मतदाता
वार्ड क्रमांक दो से मतदाता हूँ।
जी, आपके वार्ड में अनेक प्रत्याशी पार्षद पद के चुनाव में मैदान में।
देखो, हमें तो बीजेपी के जो कार्यकर्ता है, जो हमारे भैया मैदान में खड़े हुए हैं, वही है, बाकी दूसरों को तो हम जानते भी नहीं है।
जी। जी। तो
हाँ, और काम तो बोलता है, रोड है, नल है, समय पे आती है, बिजली है।
जी। पूर्व पार्षद उन्होंने सर्व सुविधा युक्त वार्ड बना दिया।
पूर्व पार्षद पूरा पूर्ण सर्व सुविधा युक्त कार्य किया है और करते रहेंगे, और हम उनके साथ पहले भी थे और आगे भी रहेंगे।
जी। दादा, सबसे पहले आप अपना नाम बताएं।
नमस्कार। अपना नाम बाबूलाल चौधरी,
आप वार्ड क्रमांक दो के मतदाता हैं, तो इस वार्ड में अनेक प्रत्याशी पार्षद के चुनाव लड़ रहे हैं, तो आपकी उनको लेकर क्या राय है?
मतदाता हैं। हाँ। हाँ। उनको लेकर तो ऐसे ही है यार, ये पार्षद का है, उसका करना है हमको तो विनय सांगते को।
अच्छा, तो वो इस वार्ड से पूर्व पार्षद थे, तो उनके द्वारा वार्ड में कैसे कार्य किए गए?
हाँ। काम उनके कार्यकाल में बहुत अच्छा काम हुआ।
इस बार क्या लगता है वापस उनकी पत्नी रितिका जी इस वार्ड से पार्षद बनेगी?
वापस उनको ही लाना पड़ेगा, जब भी काम होगा यहाँ।
चुनावी एक्सप्रेस में हमारे साथ मौजूद है वार्ड क्रमांक दो की महिला मतदाता, करते हैं उनसे चुनावी चर्चा। नमस्ते, सबसे पहले आप अपना नाम बताएं।
गायत्री अहिरवाल।
आप वार्ड क्रमांक दो की मतदाता हैं, इस बार अनेक प्रत्याशी चुनावी मैदान में पार्षद बनने के लिए सामने आए तो सभी प्रत्याशी को लेकर आपकी क्या राय है?
जी। जी सबका तो मुझे नहीं पता लेकिन हमारे यहाँ के जो पार्षद भैया हैं हम उन्हीं को जानते हैं बाकी सबका तो नहीं पता मुझे जिन जिन का भी नाम है।
अभी पूर्व में विनय जी सांगते यहाँ से पार्षद थे, उनके द्वारा वार्ड में क्या क्या विकास कार्य किए गए?
जी सड़क निर्माण मंदिर निर्माण हमारे यहाँ मतलब पहले यहाँ पर सड़क बहुत बेकार हुआ करती थी गार्डन हुआ बच्चों को खेलने की सुविधा हो गई सड़क अच्छी बन गई।
ये गार्डन का निर्माण बच्चों के लिए। ये रोड इतना खराब हुआ करता था, यहाँ पैदल भी नहीं चल पाते थे।
जी।
पैदल भी चलना मुश्किल था, गाड़ी घोड़े तो निकलना बहुत बड़ी बात होती थी।
मुश्किल था।
मेरी गाड़ी खुद वहाँ खड़ी चार मतलब आधा किलोमीटर दूर खड़ी करना पड़ती थी मुझे बारिश में।
जी।
बाकी भैया ने जब से कार्यकाल संभाला है उसके बाद से सारी लगभग लगभग सारी असुविधाओं को उन्होंने ख़त्म कर दिया।
सुविधाएँ हो गई हाँ।
जी, इस बार उनकी पत्नी रितिका जी चुनावी मैदान में
बिल्कुल वो बहुत भारी मतों से वो विजय होने वाले हैं। बिल्कुल हम तो मतलब वो विजय जुलूस की तैयारी में लगे हुए हैं।
पूरा वार्ड की मतदाताओं ने आशीर्वाद देंगे।
बिल्कुल बिल्कुल पूरे वार्ड से मतलब यहाँ तो अपना जमुना नगर से लेकर तो पूरा अपना जहाँ तक उनका वार्ड है पूरा पूरा वार्ड से उनका पूर्ण आशीर्वाद मिला है। और लगभग लगभग हम सब कहा ना मैंने हम विजय जुलूस की तैयारी में लगे हुए हैं अब।
अन्य प्रत्याशियों का क्या हाल है?
अन्य प्रत्याशियों का देखिए इतना तो मैं नहीं जानता हूँ उतना और मैंने उनके वार्डों में घूमा नहीं है और उनकी रूपरेखा मुझे पता नहीं है। अपने अपने स्तर पर सब काम कर ही रहे।
चुनावी एक्सप्रेस में हमने बात की वार्ड क्रमांक दो की वर्तमान भा, भाजपा की ओर से पार्षद प्रत्याशी रितिका विनय सांगते जी के पति विनय जी सांगते एवं वार्ड क्रमांक दो के आम मतदाता, जिन्होंने बताया कि विनय सांगते जी द्वारा वार्ड में क्या क्या विकास कार्य किए गए हैं, अभी भी वार्ड को किस विकास कार्य की आवश्यकता है, ऐसे क्या मुख्य समस्या है जो वार्ड में अभी भी हल होना चाहिए। चुनावी एक्सप्रेस में अभी तक लिए इतना ही, अगली बार जल्दी मिलेंगे, धन्यवाद।